हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says which of these step in Krebs cycle indicate substrate level phosphorylation. तो बच्चों Krebs cycle के बारे में पूछा गया है, Krebs cycle में सबस्ट्रेट लेवल phosphorylation कब हो रही है। तो बच्चों phosphorylation का मतलब है addition of phosphate, addition of phosphate. अब इसका एग्जाम्पल क्या देख लेते हैं, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। जब एडीपी से प्लस एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से आपको क्या मिलता है, एटीपी मिलता है। तो phosphorylation का सिंपल मतलब है फॉस्फेट ग्रुप का ऐड होना। अब ये फॉस्फेट ग्रुप ऐड कब होता है, ये फॉस्फेट ग्रुप तब ऐड होता है जब सक्सिनाइल, सक्सिनाइल कोएंजाइम ए से क्या बनता है, सक्सिनिक एसिड बनता है। तो यहाँ पर एक ही बार ऐसा होता है Krebs cycle में जब फॉस्फेट ग्रुप जो है वो जुड़ता है, जैसे कि जी डी पी था यहाँ पर, और अब यहाँ पर एक फॉस्फेट ग्रुप के जुड़ने की वजह से जी टी पी बन गया। तो ये हो गया सबस्ट्रेट लेवल phosphorylation. आपको कब देखने को मिलेगा, जब सक्सिनाइल कोएंजाइम ए से सक्सिनिक एसिड बनेगा। तो यहाँ पर हमें ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, conversion of succinic acid to alpha ketoglutaric acid. बच्चों ये स्टेप ही गलत है, अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड के बाद बनता है सक्सिनिक एसिड, तो ये गलत है। यहाँ पर conversion of succinic acid to malic, malic acid, तो ये भी गलत है। Conversion of succinic coenzyme A to succinic acid, तो बच्चों ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। इसी, इसी स्टेप पे आपको सबस्ट्रेट लेवल phosphorylation मिलेगी। डी में दिया हुआ है conversion of malic acid to oxaloacetic acid, तो ये भी गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। होप आप लोगों को सोल्यूशन समझ में आया बच्चों। Thank you, all the best.